Daily current news में इस वक्त की खबर है, Subhadra Kumari Chauhan की जयंती। बुंदेले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। जी हाँ, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के स्मरण में ये पंक्तियां हम सबने सुनी और पढ़ी होंगी। ये पंक्तियां हैं प्रसिद्ध भारतीय कवित्री और स्वतंत्रता सेनानी Subhadra Kumari Chauhan की। आज यानी 16 अगस्त को इसी महान कवित्री Subhadra Kumari Chauhan की जयंती है। ओज, करुणा, स्मृति और श्रद्धा से भरपूर इस कविता ने लेखिका को हिंदी कविता में न केवल प्रसिद्धि दिलाई बल्कि हिंदी साहित्य में अमर कर दिया। Subhadra Kumari Chauhan का जन्म 16 अगस्त 1904 को तत्कालीन इलाहाबाद के निकट निहालपुर गांव में हुआ था। 1921 में ये असहयोग आंदोलन में शामिल हो गईं। सुभद्रा नागपुर में गिरफ्तारी देने वाली पहली महिला सत्याग्रही थीं। 1923 और 1942 में ब्रिटिश शासन के खिलाफ विरोध प्रदर्शन में शामिल होने के लिए उन्हें दो बार जेल भेजा गया था। इन्होंने हिंदी कविता में कई लोकप्रिय रचनाएं की। इन्होंने हिंदी की खड़ी बोली में एक सरल और स्पष्ट शैली में लेखन किया। इनकी सबसे प्रसिद्ध रचना झांसी की रानी है, जो रानी लक्ष्मीबाई के जीवन का भावनात्मक वर्णन करती है, जो कि हिंदी साहित्य में सबसे अधिक पढ़ी और गाई जाने वाली कविताओं में से एक है। इनकी अन्य कविताएं जैसे वीरों का कैसा हो बसंत, राखी की चुनौती और विदा खुलकर स्वतंत्रता आंदोलन की बात करती हैं। 15 फरवरी 1948 को इनका निधन हो गया। हिंदी साहित्य के क्षेत्र में उनके योगदान और भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में उनकी भूमिका को आज भी याद किया जाता है। इंडिया पोस्ट ने 1976 में उनके सम्मान में एक डाक टिकट भी जारी किया था।